नमस्कार, आज मैं दिशिता रंजन आप सभी के समक्ष विधायिका में महिलाओं के लिए आरक्षण विधायिका को मजबूत करेगा के पक्ष में अपने विचार लेकर प्रस्तुत हुई हूँ। मंजिल ना दे, चराग ना दे, हौसला तो दे, तिनके का ही सही तुम अगर आसरा तो दे। मैंने ये कब कहा कि मेरे हक में हो जवाब, लेकिन खामोश क्यों है तू, कोई फैसला तो दे। रुका हुआ फैसला और विलंब से मिला न्याय अर्थहीन है। विधायिका में महिला आरक्षण के प्रश्न पर बेहिसाब नुक्ताचीनी किस लिए? मैं विपक्षी साथियों को अति पिछड़े देश रवांडा का उदाहरण देना चाहती हूं। गृह युद्ध, भयावह नरसंहार, यहां तक कि लिंग आधारित हिंसा से जूझने के बाद वर्ष 2003 में इस अफ्रीकी देश का संविधान लागू हुआ। विधायिका में महिलाओं को 30% आरक्षण दिया गया। पहली ही संसद में 49% महिलाएं चुनकर आई। आज ये आंकड़ा 60% से भी अधिक है। स्वाभाविक है, विपक्षी साथी प्रश्न करेंगे कि इससे विधायिका कैसे मजबूत हुई, तीर क्या मार लिया गया। तो रेखांकित कीजिए कि रवांडा आज धरती पर सबसे स्वच्छ देशों में से एक है। हाल ही में विश्व बैंक ने गरीबी और असमानता कम करने के प्रयासों के लिए यहाँ के जनप्रतिनिधियों की सराहना की है। और यहाँ हमारे प्रतिपक्षी ढिंढोरा पीट रहे हैं कि विधायिका में महिला आरक्षण से क्या होगा। किसी ने कहा है, वाकिफ कहाँ जमाना हमारी उड़ान से, वो और थे जो हार गए आसमान से। भारत की उस विधायिका का स्मरण कीजिए जब नेतृत्व लोकप्रिय प्रधानमंत्री और सांसद श्रीमती इंदिरा गांधी के हाथों में था। उन्हें जिन मजबूत फैसलों के लिए जाना जाता है उसमें बैंकों के राष्ट्रीयकरण से लेकर परमाणु ताकत हासिल करना तक सम्मिलित है। मेरा प्रश्न है कि क्या सुषमा स्वराज, स्मृति ईरानी और निर्मला सीतारमण जैसी महिलाओं ने विधायिका को गर्व और मजबूती दोनों ही प्रदान नहीं की है? किसी ने कहा है, मेरे टूटे हौसले के पर निकलते देखकर उसने दीवारों को अपनी और ऊंचा कर दिया।
जब ग्राम पंचायतों में पहली बार 33 प्रतिशत आरक्षण लागू किया गया, तब 43 प्रतिशत महिलाएँ चुनकर आई थी। हाँ हाँ जानती हूँ, विपक्षी साथियों के पास इन जनप्रतिनिधियों के लिए मुखिया पति वाले व्यंग्य उपलब्ध हैं, परंतु यह प्रयोग सफल रहा था। कुछ ही समय पश्चात बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ सहित अनेक राज्यों में महिला प्रतिनिधित्व को 50 प्रतिशत तक कर दिया गया। जब पंचायतें मजबूत हो सकती हैं तो हमारी विधानसभाएँ और संसद क्यों नहीं? विडंबना यह है कि अंतर संसदीय संघ की टुवर्ड्स इक्वालिटी शीर्षक से प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार विधायिका में महिला प्रतिनिधित्व की दृष्टि से पड़ोसी देशों बांग्लादेश और पाकिस्तान से भी हमारी रैंकिंग बदतर है। सुधार कैसे होगा, इसके लिए दुष्यंत कुमार ने बेहतर शब्द चुने हैं। हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। मेरे विपक्षी साथियों ने बहुत से तर्क रखे। उन्होंने आरक्षण को समता मूलक सोच का अवरोधक कहा। इस पर यही कहूँगी कि यदि जंगल में पेड़ पर चढ़ने की स्पर्धा हो तो हाथी और चीता समान नहीं है। योग्यता की बात उठाने वाले प्रतिपक्षी साथी को मैं माननीय सुषमा स्वराज के संयुक्त राष्ट्र में दिए गए भाषणों का स्मरण कराना चाहूँगी। न भूतो न भविष्यति, अनुसूचित जाति और जनजाति के आरक्षण का जो प्रश्न उठाया गया है उस पर कहना चाहूँगी कि संसद में लंबित महिला प्रतिनिधित्व कानून उनके लिए रिजर्वेशन विद इन रिजर्वेशन की वकालत करता है और इस उपेक्षित वर्ग के सशक्तिकरण को भी सुनिश्चित करता है। एक साथी ने जनमत का प्रश्न उठाया है, इस पर कहूँगी कि यदि शाहबानो को अधिकार चाहिए, यदि निर्भया को अधिकार चाहिए, यदि आसिफा के सशक्तिकरण की सोच है, तो कुछ सीटें पुरुष वर्चस्ववादियों को छोड़नी ही पड़ेंगी। कहते हैं ना, पक गई है आदतें, बातों से सर होंगी नहीं, कोई हंगामा करो ऐसे गुजर होगी नहीं। धन्यवाद।
ये चैनल पसंद आए तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।